उन्होंने कहा कि रणविजय जी, ये बिजनेस है कॉन्टैक्ट का, ये बिजनेस है कॉन्टैक्ट का, और आप ये कॉन्टैक्ट की लिस्ट जितनी ज्यादा से ज्यादा बनाएंगे आपका बिजनेस बढ़ने का उतना ज्यादा चांस बनेगा। और अगर आप 10-11 लोगों की लिस्ट रहेगी तो होगा क्या कि आप हर किसी के पास जाएंगे और नाक रगड़ते रहेंगे, प्लीज ज्वाइन कर लीजिए ना, ज्वाइन कर लीजिए ना, ज्वाइन कर लीजिए ना। और अगर किसी के सामने नाक रगड़ने जाएंगे तो वो सोचेगा अच्छा पार्टी को हमसे फायदा है, इसको जरूर हमसे कुछ ना कुछ फायदा है, तभी ये मेरे पास बार बार आ रहा है, और तब वो भाव खाएगा, नहीं ज्वाइन करूंगा। जब उसे लगेगी कि यार इसका फायदा है तो कोई क्यों ज्वाइन करेगा। और सर ने कहा कि अगर बिजनेस बढ़ानी है तो सबसे पहले आपको अपना कॉन्टैक्ट बढ़ाना पड़ेगा, अपना लिस्ट बढ़ाना पड़ेगा। मैंने कहा सर वो कैसे बढ़ाएं? सर ने कहा अरे अजीब इंसान है, कैसे आदमी है आप। मैंने कहा सर लिस्ट कहां बढ़ाएं बताइए आप। मैं जिस गांव में रहता हूं, एक वो लड़का वो, वो किराना का दुकानदारी करता है सर, वो, वो पोस्टमैन, वो ये पोस्ट ऑफिस में रहता है सर, वो मुंबई में रहता है सर, वो गाय चराता है सर, वो ये काम करता है सर, वो क्या सर उसका लिस्ट बनाए, मजा नहीं आ रहा है सर। बोले रणविजय जी कुछ लोगों का तो माना चलो लिस्ट में नहीं हो सकता है, लेकिन आपने सारे लोगों को लिस्ट से निकाल दिया, ये कैसे हो सकता है? और आप कौन होते हैं ये फैसला लेने वाले कि वो जिंदगी बदलना चाहता है कि नहीं? ये आपके हाथ में है। वो जिंदगी बदलना चाहता है कि नहीं, ये फैसला आप लेने वाले कौन होते हैं? ये फैसला तो वो लेगा ना। बोले सर तो क्या करें सर? उन्होंने बैठ के, my dear friends मैं बताना चाहूंगा, कई तरह के इधर इधर घुस के उधर घुस के टेढ़ा मेढ़ा जाके, और वो बैठ के उन्होंने सैकड़ों लोगों की लिस्ट तैयार करवा डाली। और उन्होंने एक फॉर्मूला उसी समय दे दिया कि ये बिजनेस अगर 10 लोगों को भी आप प्लान दिखाए हैं ना, और उसमें अगर एक लोग ज्वाइन कर जाए तो आप समझिए 100% सक्सेसफुल हैं, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं है। My dear friends, list पक्की कंप्लीट हो गया लिस्ट। सर से मिलकर बहुत खुश हो गया, सर को धन्यवाद दिया, thank you very much sir कि आपने इतना हमें सपोर्ट किया। सर अब मजा आ जाएगा, अब सारे सपने मेरे पूरे हो जाएंगे। सर दिल्ली रहते थे, सर वापस दिल्ली आ गए और फिर अगले दिन से सिलसिला स्टार्ट हो गया, फिर भागना स्टार्ट किया दोस्तों। लेकिन कहानी वही की वही, सेम टू सेम।
कहानी में कोई बदलाव नहीं आया, रिजल्ट निकलना शुरू नहीं हुआ, बिजनेस चलना शुरू नहीं हुआ, पेमेंट बनना शुरू नहीं हुआ, प्रॉब्लम एज इट इज था। मैंने कहा यह लो, अब क्या हुआ, इतनी बड़ी लिस्ट बना डाली, लोगों से मिला, अब क्या करूं? माय डियर फ्रेंड्स, थोड़ी सी परेशानी फिर मुझे हुई और मैं बताना चाहूंगा, सर तो वापस जा चुके थे दिल्ली, लेकिन चिंटू सर रहते थे पटना में, पटना सिटी में। बड़ी मुश्किल से इनके घर तक पहुंचे और घर में पहुंचकर वहां बात किए कि सर आनंद सर तो फॉर्मूला देके चले गए दिल्ली, सोचे थे यहां से बिजनेस निकल जाएगा, लेकिन कहानी तो उल्टा पड़ गया, कुछ तो हो ही नहीं रहा है। फिर उन्होंने मुझसे ऑपरेशन किया मेरा, फिर मेरा ऑपरेशन उन्होंने, आखिर कर क्या रहे हैं आप, आखिर बिजनेस आपका निकल क्यों नहीं रहा है, चल क्यों नहीं रहा, आखिर क्या कारण है? माय डियर फ्रेंड्स, उन्होंने पूछा करते कैसे हैं आप? मैंने कहा सर ये लिस्ट है, उनके पास जाता हूं, प्लान दिखाता हूं, प्लान दिखाता हूं। प्लान कैसे दिखाते हैं पता है उन चीजों को, जाता हूं प्लान दिखाता हूं। उन्होंने कहा कि अरे आप पहले समय नहीं लेते, पहले उनसे बात नहीं करते हैं। मैंने कहा सर उसकी जरूरत क्या है, जितना लिस्ट देख रहे हैं ना सब बेरोजगार है, एक नंबर का बेरोजगार, बिंदास घर में सोने वाला, किसी को कोई काम ही नहीं है। अरे अपॉइंटमेंट लेने का तो जरूरत वहां पड़ता है ना जहां पे आदमी बिजी हो, बड़ा मुश्किल से समय निकालता है, एकदम से 24 आवर काम करने वाला आदमी हो। फोन करें तो पहले पूछते हैं सर फ्री तो हैं। ऐसे लोगों से अपॉइंटमेंट लेने की जरूरत पड़ती है। पर ये सारे के सारे बेरो, बेरोजगार लोग, बैठने वाले लोग, ना कोई काम ना धंधा, इनसे क्या अपॉइंटमेंट लें? और फिर उन्होंने मुझे समझाया कि जरूरत है रणविजय जी, इनसे भी अपॉइंटमेंट लेने की जरूरत है। और पहली बार उन्होंने मुझे बताया था कि अपॉइंटमेंट का असली फंडा क्या है। अपॉइंटमेंट का फंडा सिर्फ यह नहीं है कि सामने वाले को प्लान दिखाना है, समय निर्धारित कर लिया, सिर्फ यह फंडा नहीं है, बल्कि उन्होंने कहा कि अपॉइंटमेंट का असली फंडा यह है कि वो आपका प्लान सुनने के लिए एक्साइटेड हो जाए। आप जब प्लान दिखाने जाए तो आपसे डबल एक्साइटमेंट में वो रहे, सर यस पता ही सर। अगर वो इस मोड में आ गया, अगर वो इस मोड में आ गया तो सोचो साढ़े तीन हजार का डीडी तो वो तभी दे दिया। अगर प्लान सुनने के लिए आपने उसको एक्साइटेड कर दिया, सोचो आधा रिजल्ट तो आपका तभी निकल गया, और बाकी प्लान जब दिखाएंगे तो फुल रिजल्ट गारंटेड है। सर ने कहा, एक छोटा सा बड़ा शानदार सा एग्जाम्पल दिया था। रणविजय जी एक बात बड़ा ध्यान से सुनिएगा, काम करना है, कैरियर बनाना है, बहुत लंबी दूरी तक जाना है। उन्होंने कहा कि नई नवेली दुल्हन जब घर में आती है तो उसकी घूंघट को ना बड़ा धीरे से हटाया जाता है, बड़ा धीरे से, ताकि देखने वाले के अंदर ना सस्पेंस बरकरार रहे। हाँ, हाँ, हाँ। अरे कैसी है दुल्हन, उन्होंने कहा, उन्होंने कहा रणविजय जी आपकी प्रॉब्लम क्या थी मालूम है? बोला नहीं सर। उन्होंने कहा आप कर क्या रहे थे? ये लो भाई साहब, ये दुल्हन है, लो देख लो। सीधा घूंघट उठाया, दुल्हन दिखाई, ये लो देखो। उन्होंने कहा थोड़ा सा आराम से धीरे धीरे से घूंघट उठाने का, फिर दुल्हन दिखाने का, फिर देखिए लोग इंटरेस्ट लेके देखेंगे। उन्होंने कहा आप गलती क्या कर रहे थे मालूम है कि आप जा रहे हैं सीधा, ना अपॉइंटमेंट ना और कुछ, ना फोन ना मोबाइल, सीधा गए और भाई बैठो और क्या कर रहा, चला तुझे मैं प्लान दिखाता हूं। अरे सीधा ऐसे, जब तक इंपॉर्टेंस आप दिखाएंगे नहीं तो फिर आपकी वो बिजनेस को इंपॉर्टेंस देगा क्यों? My dear friends, all we are the representative of Dewsoft. Yes, Dewsoft हम कैसे दिखाना चाहते हैं ये हमारे हाथों में है, है कि नहीं? तो जितने सुंदर तरीके से, जितने सजा के दिखाएं, जितने लोगों का एक्साइटमेंट बरकरार करें, वो हमारे बिजनेस के लिए बेहतर होगा। और सर ने मुझे सिखाया कि इस बिजनेस के लिए अपॉइंटमेंट बहुत जरूरी है my dear friends. और फिर मैंने वहां से अपॉइंटमेंट लेना भी शुरू किया। सामने वाला आपका दोस्त बेरोजगार है, बैठा रहता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको समय पहले से निर्धारित करना है, टाइम फिक्स करनी है। My dear friends, list तैयार हो गया, अपॉइंटमेंट लेने आ गया। Then मैं बताना चाहूंगा कि जब बिजनेस की शुरुआत की थी मैंने, तो मुझे ये फॉर्मूला पता ही नहीं था कि प्लान सो आपके लिए आपका अपलाइन करेगा, ये मुझे पता ही नहीं था। और मुझे लगता था मेरा बिजनेस है, मुझे करना है, आपका बिजनेस है, आप करो, आप समझो। मैंने कभी किसी अपलाइन से यह नहीं कहा कि सर एक दिन का समय, सर प्लान सो, शुरुआती दिनों की बात कर रहा हूं। यह सोच मेरे अंदर नहीं थी कि मैं बहुत बड़ा तीस मार खान हूं, बल्कि मुझे यह लगता था क्यों कष्ट दूं सर को, इतना दूर रहते हैं पटना सिटी में, आनंद सर उधर दिल्ली में रहते हैं, क्यों इन लोगों को कष्ट दूं, मैं खुद कर लेता हूं। और प्लान शो के दौरान मैं बता रहा हूं my dear friends, इस बिजनेस का अगर कहते हैं इंसान की शरीर में रीढ़ की हड्डी का जो वजूद होता है, इस बिजनेस में प्लान शो प्रेजेंटेशन का वही वजूद होता है my dear friends. और मैं प्लान शो के दरमियान मैंने ब्लंडर मिस्टेक किए हैं। प्लान शो की अगर बात करें तो प्लान शो के अंदर मैंने ब्लंडर मिस्टेक किए हैं, क्योंकि मैंने कभी किसी से प्लान शो सीखा नहीं। जो ज्वाइनिंग के दौरान, ज्वाइन करने के दौरान जो मुझे प्लान दिखाया गया, उसी प्लान को याद करके मैंने दिखाना शुरू कर दिया।
आप सुनते हैं कितना याद रहता है, 10 20 30, यस और नो? और वही दे रहा था 20 30, कहां से लोग ज्वाइन कर जाएंगे? आप एक कोना प्लान का ये दिखा दे रहे हैं, कहां से लोग ज्वाइन कर जाएंगे? मुझे तो ये उस समय मैं कितनी गलत चीजें लोगों को बताता था, ये अब पता चलता है। बाद में मुझे पता चलने लगा कि लोगों को मैं कितनी छोटी आधी अधूरी जानकारियां और गलत गलत चीजें। एक दो बार तो मुझे अभी भी याद है कि ज्वाइनिंग के चक्कर में मैंने लोगों को गलत प्लान भी दिया था। एक को कहा था, पहले कूपन आता था, मैंने कहा था यार, बोले सर अगर ये कूपन है, हाँ 6000 का कूपन, पढ़ाई कर लेना फ्री में, और पढ़ाई नहीं कर पाए तो बोले यार किसी को दे देना, खानदान में कोई भी पढ़ लेगा। सर खानदान में कोई पढ़ने वाला नहीं हुआ तो चल जाना इंस्टीट्यूट में, 6000 नगद दे देगा तुमको कूपन के बदले। ये भी गलती किया है मैंने ज्वाइनिंग के चक्कर में कि ज्वाइनिंग निकल जाए, किसी तरह से ज्वाइनिंग मिल जाए। बट my dear friends, हम लोग एक सिस्टम डेवलप करना चाहते हैं। अगर हम लोग इस बिजनेस को, अगर आप अपने बिजनेस को जबरदस्त बनाना चाहते हैं, शानदार बनाना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं एक सिस्टम डेवलप करने की जरूरत है। सिर्फ अगर जो सिस्टम कहता है, अगर सिस्टम को फॉलो करें तो बिजनेस तो ऑटोमेटिक बनती चली जाएगी my dear friends. और बात जब प्लान सो के ऊपर आई, बात जब प्लान सो के ऊपर आई, मैं बताना चाहूंगा कि प्लान शो जब पहले कर, कई तरह की चीजें होती थी, प्लान शो जब पहले करने जाता था कितनी गलतियां करता था। ड्रेस कोड का कोई ख्याल नहीं, हवाई चप्पल पहना, पैंट पहना, मैं जींस कभी नहीं पहनता था जीवन में। dewsoft में आने के बाद जींस पहनना भी सीख लिया हूं। पैंट पहनता था, शर्ट बाहर करके हवाई चप्पल डाला और खाली हाथ शान से, ना कोई बैग है, ना कोई टूल्स है, ना कोई मैगजीन है, ना कोई सीडी है, ना कोई डीवीडी है, ना कोई डायरी है, कुछ नहीं है, खाली हाथ। भाई जी एक जरा कॉपी लाइएगा, काला, अरे वो जबरदस्त प्लान दिखाएंगे आपको, बहुत मजा आएगा। मतलब ऐसे हम कह रहे हैं जैसे लाफ्टर शो के कोई कॉमेडी है, आपको मजा दिखाने आए हैं, मजा आएगा आपको। ड्रेस कोई ख्याल नहीं, खाली हाथ निकल दिया, चले गए, उन्हीं से कॉपी ले लिए, उन्हीं से पेन ले लिए, उन्हीं को प्लान दिखा दिया और महीनों दिन गायब हो गए। education कहीं दिखाया, कहीं नहीं भी दिखाया, सीधा बिजनेस। मैं सोचता यार education दिखाने का क्या फायदा है, किसी को तो समझ में आता नहीं है, क्या दिखा के करेंगे education. टू the point बात करते हैं, चलो बिजनेस की बात करते हैं। भैया 7000 रुपए लाओ, ज्वाइन दो से स्टार्ट करते धंधा और इसके बाद सीधा साल भर में 34 लाख रुपए कमाने का। ये इस तरह से चल रहा था सिलसिला। मैंने पहले ही आपको बताया कि, और मेरे मन की जो बात थी वो ये थी, यार मैं किसी से क्यों हेल्प लूं, मेरा बिजनेस है, मैं खुद करूंगा।